पर इस्थितियों को इमानदारी के साथ आपके सामने रखता रहा हूँ, आपसे चर्चा करता रहा हूँ एक चीज हम लोगोंने हमेशा गांठ बांध के रखे, आपको कभी गलत अत्थे नहीं दिये, आपसे कभी जूट नहीं बोला, जो था आपके सामने रख दिया अगर स्थिती अच्छी थी तो भी आपको बताया, स्थिती खराब थी तो भी आपको हमने इमानदारी से बताया क्योंकि हम पहले दिन से समझ गए थे कि यह इतनी बड़ी आपदा है कि आपके साथ के बिना जनता के साथ के बिना अकेले इस आपदा से सरकार सामना नहीं कर सकते जनता का सहयोग और जनता की सहभागिता इस पूरे संघर्ष में बेहत जरूरी है और जब तक जनता को सच नहीं बताया जाएगा सारे तथे जनता के सामने नहीं रखे जाएंगे तब तक जनता के भागिदारी सुनिश्चित करना असंबर था इसी दे हमने हर चीज आपके सामने रखी हमने टेस्ट नहीं कम होने दिये आज दिल्ली के अंदर सबसे ज़्यादा टेस्ट हो रहे हैं मैं तो ये कहुँगा कि अगर प्रती दस लाख की पॉपुलेशन पे देखा जाए तो शायद पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा टेस्ट दिल्ली में हो रहा है मैंने देखा कि कई जगों पे उन्होंने टेस्ट कम कर दिये टेस्ट कम कर दिये तो केस कमाने लग गए इस तरह से तथ्यों के साथ कई जगे हेर फेर करने की कोशिश की गई हमने ऐसा नहीं किया हमने टेस्ट कम नहीं किये उल्टे कम करने के वज़े हमने दिल्ली में टेस्ट कई गुने बढ़ा दिये आज लगबग एक लाख टेस्ट दिल्ली में डेली हो रहे है हमने मौत के आंकड़े आपसे नहीं छुपाए जितनी मौतें होती थी, हमने सब आपके सामने रखी, इमानदारी से रखी, अगर ज्यादा हो रही थी तो ज्यादा बताई, कम हो रही थी तो कम बताई, कितने बेड्स हैं, कितने आईस्यू बेड्स हैं, क्या परिस्थितियां हैं, हर चीज आपके सामने इमानदारी के साथ और इसी वज़े से जब भी हमने कड़े निरने लिये हमें आपका पूरा सहयोग मिला मैं हमेशा कहता हूँ कि हमारी दिली एक परिवार है दिली के दो करोड़ लोग एक परिवार है और जब परिवार में कोई आपदा आती है तो सारे परिवार के लोग मिलके उसका सामना करते है अब भी हम सभी मिलके इसका सामना करेंगे पहले भी जीत हुई थी अब भी जीत होगी आज दिल्ली में क्या परिस्थिती है पिछले 24 घंटे में दिल्ली में लगबग 25.000 केस आये थे तो पिछले 3-4 लोज दिन से रोज हम देख रहे हैं लगबग 25.000 के खरीब केस आ रहे हैं पॉजिटिविटी बहुत जादा बढ़ गई है, संक्रमंदर बहुत जादा बढ़ गई है दिल्ली के अंदर अस्पतालों में उपलब्ध बेड्स की भारी कमी हो रही है डेली पच्चिस-पच्चिस हजार अगर पेशेंट्स आएंगे तो कोई भी विवस्था चर्मरा सकती है दिल्ली के अंदर बेड्स की भारी कमी हो रही है ICU beds दिल्ली में लगबग खतम हो गए है आज सुबह मैं एप पे देख रहा था सौ से भी कम ICU beds दिल्ली में बचे है oxygen की भारी कमी हो रही है कल हमने central government को भी लिखाया उनसे बाचीच चल रही है परसो रात को एक हादसा होते होते बचा एक private hospital ने हमें बताया कि परसो रात को तीन बजे के करीब उनके hospital की oxygen लगबग खतम हो गई वो बोले जी हम तो बहुत बुरी तरह से डर गए बहुत बड़ा हादसा हो सकता था इधर उदर हाथ पर मारके किसी तरह से उन्होंने कहीं से oxygen का इंतिजाम किया दवाईयों की कमी हो रही है Remdesivir दवाई की खासकर काफी कमी हो रही है यह सारे तथे मैंने आपको डराने के लिए नहीं बताये यह सारी परिस्थिती है और इन परिस्थितियों में हमें अब अगला कदम क्या उठाना है इस पे चर्चा करने के लिए मैंने आपको यह परिस्थिती बताई है तो दिल्ली के अंदर करोना की परिस्थिती काफी गंभीर है अभी तक हमने दिल्ली के अंदर health system को बड़े अच्छे तरीके से manage किया दिली में चौथी wave आई है पहली wave पिछले साल जून में आई थी जिसमें साड़े चार हजार के करीब केस आए थे दूसरी wave आई फिर सितंबर में फिर तीसरी wave आई जिसमें साड़े आठ हजार के करीब केस आए थे दुनिया के कई शहर ऐसे हैं बड़े बड़े देशों के विक्सित देशों के शहर जहां 6,000 केस आए तो उनका पूरा हेल्थ सिस्टम चर्मरा आ गया कॉलाप्स कर गया दिल्ली में 8,000 केस आए पिछली बार तीसरी वेव में तब भी हमारा सिस्टम कॉलाप्स नहीं किया उल्टे हमने और ज्यादा अपनी तैयारियां शुरू कर दी आज 25,000 केस आएं अब दिल्ली का हेल्थ सिस्टम अपनी सीमा तक पहुँच गया है हमारा हेल्थ सिस्टम अब बहुत ज़्यादा तनाव में है मैं ये नहीं कहुँगा कि हमारा हेल्थ सिस्टम अभी कॉलाप्स किया है लेकिन आज हमारा हेल्थ सिस्टम बहुत ज़्यादा तनाव में है किसी भी हेल्थ सिस्टम के अपनी सीमाई होती है अंगिनत पेशेंट्स तो कोई भी सिस्टम नहीं ले सकता ना किसी भी सिस्टम के अपनी सीमाई है पिछले पांच साल में आपकी सरकार ने दिली में बढ़ बहुत बड़े स्तर पे स्वास्त के क्षित्र में काम किया है खूब नए हॉस्पिटल खोले हैं महला क्लिनिक पॉली क्लिनिक बनाए है बहुत बड़े स्तर के उपर स्वास के खित्र में काम हुआ है यही कारण है कि आज 25,000 केस के उपर भी दिल्ली का सिस्टम चल रहा है लेकिन अब इसके बाद अगर तुरंत कुछ कठोर कदम नहीं उठाए गए तो यह सिस्टम कलाप्स कर सकता है और अगर हेल्थ सिस्टम कलाप्स कर गया तो मुझे डर है कहीं बहुत बड़ी तरासदी नहों जाए जैसे हमेंने बताया कि कल एक अस्पताल में ऑक्सिजन बिलकुल खतम हो गई थी और बहुत बड़ी तरासदी होते होते बची मैंने वीडियोज देखे हैं तस्वीरे देखे हैं आपने भी देखे होंगे सोशल मीडिया पे दुनिया के कई शहर ऐसे हैं जहां कॉरिडोर में पेशेंस पड़े हुए हैं सडकों के उपर लोग दम तोड़ रहे हैं अभी तक हमने दिल्ली को उस किसम की तरासदी से बचाया है वैसा नहीं होने लिया आज सुबह ग्यारा बजे मेरी और एल जी साब की मीटिंग हुई और इन सारे पहलूँ के उपर सारी परिस्थिती के उपर काफे विस्तार से बाचित होई और उस बाचित के बाद हमें ये लगा कि दिल्ली का हेल्थ सिस्टम बड़ी मात्रा में और अधिक पेशेंट्स अब लेने में असमर्थ है अगर हमने अभी लॉकडाउन नहीं लगाया तो कहीं ऐसा नहों की बड़ी तरासदी हो जाए हम किसी भी हालत में दिल्ली को उस परिस्तिती में नहीं ले जाना चाते जहां कॉरिडोर के अंदर पेशेंट्स पड़े हैं सडकों पे लोग दम तोड़ रहे हैं आज सभी परिस्तितियों का जाजा लेने के बाद आपकी सरकार को ये लगता है कि दिल्ली में कुछ दिन के लिए लॉग डाउन लगाना ज़रूरी है तो आज रात को दस बजे से अगले सोमवार को सुबह पांच बजे तक छे दिन के लिए दिल्ली में लॉग डाउन लगाया जा रहा है इस दौरान जाहिर है कि जो जो essential services है वो जारी रहेंगी खाने पीने की, medical विवस्थाओं की वो जारी रहेंगी ये शादियों का सीजन है, लोगों के बड़े मुश्किल से रिष्टे बनते हैं हम उनके रिष्टे तोड़ना नहीं चाहते तो लोगों की शादियां संपन हो, लेकिन केवल 50 लोगों के गैदरिंग के साथ संपन हो उसके लिए लग से पास दिये जाएंगे इसके बारे में अभी थोड़ी देर में डीटेल डॉर्डर जारी हो जाएगा की चीजे जारी रहेंगी और कौन सी चीजों पर पाबंदी रहेंगी मैंने और LG साहब के हम दोनों ने निरने तब लिया है जब हमारे पास कोई उपाय नहीं बचा था हमारे लिए निरने लेना असान नहीं था क्योंकि मैं समझ सक्ता हूं कि लोकडॉण के दौरान किस तरह से क्याती है और खास कर सबसे गरीब थब के लिए तो ये बेहद मुश्किल होता है जो दिहारी करके रोज कमाते है उनके लिए तो बेहद मुश्किल हो जाता है पिछली बार जब देश में लॉकडाउन लगा था हमने देखा कि किस तरह बड़ी संख्या में प्रवासी मजदूर अपने गाउं जाने लगे थे उसे मैं खास तोर से हाथ जोड़ के अपील करना चाहता हूँ ये छोटा सा लॉकडाउन है छे दिन का दिली छोड़ के मत जाईएगा आपके आने जाने में इतना समय खराब हो जाएगा इतना पैसा खराब हो जाएगा इतनी उर्जा खराब होती है दिली में रहिए मुझे उम्मीद है कि ये छोटा लॉकडाउन हो और छोटा ही रहेगा मुझे पूरी उम्मीद है कि शायद बढ़ाने की जरूरत ना पड़े आप दिल्ली में रहिए यकीन मानिये हम पूरी मानदारी के साथ सब मिलके लड़ेंगे तो जल्दी इस मुझसीबस से छुटकारा पाएंगे मैं आपको यकीन दिलाता हूँ सरकार आपका पूरा खयाल रखेगी मैं हूना मुझे पर भरोसा रखे मेरी दिल्ली के सभी नागरिकों से अपील है कि ये निरने हमने बहुत मुश्किल से लिया है आप सब लोग जानते हैं कि मैं लॉकडाउन के सक्त खिलाफ रहा हूँ हमेशा से मैंने लॉकडाउन का विरोध किया है मेरा ये मानना है कि लॉकडाउन से करोना खतम नहीं होता लॉकडाउन से करोना की स्पीड कम हो जाती है मेरा हमेशा ये मानना है कि अगर किसी भी शहर या राज्य की स्वास्त विवस्था अपनी सीमा तक पहुँच जाए तो lockdown लगाना जरूरी हो जाता है ताकि patients का number कम हो जाए ताकि health system को और दुरुस्त किया जा सके ये जो 6 दिन का lockdown हम लगा रहे हैं ये जो 6 दिन हम ले रहे हैं आप से इन 6 दिनों के अंदर हम बहुत बड़े स्थर के उपर और दिली में beds की विवस्ता करेंगे केंदर से मम दद मांग रहे हैं उनसे लगातार संपर्क में हैं केंदर सरकार हमारी मदद भी कर रही है उसके लिए हम केंदर सरकार के शुक्र गुजारें उनसे आक्सीजन की विवस्था करेंगे, दवाईयों की विवस्था करेंगे, इस लॉकडाउन के समय को हम इन सब चीजों के लिए इस्तिमाल करेंगे मेरी अब सब लोगों से गुजारिश है कि लॉकडाउन का पूरी तरह से पालन करें, घर से बाहर इस दौरान ना निकलें पहले भी हमने कई कठिन निरने लिए और आपने मेरा पूरा साथ दिया मुझे पूरी उम्मीद है आज भी आप मेरा साथ देंगे हम मिलके इसका मुकाबला करेंगे और जरूर जीतेंगे नमस्कार